मायंक अग्रवाल के in your face flying kiss के बारे में सुनील गावस्कर का मानना है कि यह एक व्यक्तिगत अनुभव हो सकता है और यह खेल के स्थान पर प्रश्नात्मक हो सकता है, लेकिन उनके अनुसार इसका स्वीकृति नहीं किया गया है और यह एक अनुचित घटना हो सकती है। I P L दो हज़ार चौबीस मैच में KKR बनाम SRH के होम टीम SRH के ओपनर मायंक अग्रवाल के प्रति हर्षित राणा एक विवादास्पद घटना थी। उन्होंने SRH के ओपनर को सराहा और एक फ्लाइंग किस भेजी, जिस पर विभिन्न प्रेस क्लबों में चर्चा हुई थी। हालांकि भारत के प्रसिद्ध cricket उपलक्ष्य में सुनील गावस्कर ने साबित किया कि वे इस घटना को स्वीकार नहीं किया। मायंक अग्रवाल ने अपनी तीसरी बॉल पर एक उत्तेजनापूर्ण डिलीवरी देकर हार गए, जिससे इस घटना में कई लोगों का आक्रोश उत्पन्न हुआ। हालांकि विभिन्न विचार एकमत थे कि हर्षित राणा ने अपने प्रेम प्रकट करने के उद्देश्य से इस क्रिकेटर को इस इवेंट में उपयोग किया था। मैच की स्थिति अब कई धाराओं में ले गई है। मायंक अग्रवाल एक उत्तेजक डिलीवरी के बाद हर्षित राणा के पास हार गए, लेकिन उनके लिए यह एक मजेदार अनुभव था। उन्हें हर्षित राणा की फ्लाइंग किस देने का तो भारतीय cricket के प्रशंसकों ने स्वीकार नहीं किया। हालांकि समाज में यह एक प्रसिद्ध घटना है। हर्षित राणा को इस संगठन में विवादास्पद हो सकता है, लेकिन उनकी भावना और उदारता प्रशंसनीय है। उनके द्वारा दिया गया उड़ने वाला चुंबन एक साधारण अनुभव हो सकता है, लेकिन यह क्रिकेटर की कार्रवाई या मैच की स्थिति के साथ संबंधित नहीं है। यह एक अजीब घटना थी जो मैच के सोने का क्षण बनेगा। मायंक अग्रवाल ने इस रिश्ते में कितना प्रेरित किया था, यह भी और अधिक लगता है। उनकी भूमिका मैच के दूसरे भाग में गंभीरता से समाप्त हो गई थी, जहां उन्होंने निगरानी की और जब वे चले गए तो वे केवल गेंदबाज की ओर फिरे। SRH के लिए इस अनुभव को घर पर समझना होगा।